जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA six semester history paper second का चैप्टर फर्स्ट देखेंगे, जिसमें हमें पढ़ना है सामाजिक आर्थिक सुधार के कारण एवं स्वरूप। इसके पश्चात हम लोगों द्वारा किए गए सामाजिक आर्थिक सुधार को, धार्मिक सुधार को अच्छे से पढ़ेंगे। पहला चैप्टर हमारा है जिसमें हम कारण और स्वरूप को पढ़ेंगे। हमने सिलेबस आपको पहले ही बता दिया है। सिलेबस में आपका कोर्स टाइटल है मध्यकालीन भारत का सामाजिक और आर्थिक इतिहास। हमने जो पेपर फर्स्ट है उसका सभी चैप्टर लगभग कंप्लीट कर दिए हैं, आप वहां पर जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से भी आप देख सकते हैं, या फिर चैनल पर विजिट कीजिए, आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी BA six semester history paper first classes के नाम से। वहां पर आपको सिलेबस फिर कंटिन्यू चैप्टर वाइज सभी सिलेबस आपके कंप्लीट कराए गए हैं, तो वहां से आप देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। वहाँ पर जो भी Classes यहाँ कराई जाती हैं सभी के नोट्स आपको वहाँ प्रोवाइड कराए जाते हैं। आपको यह बता दें, आपके एग्ज़ाम जो हैं वह नज़दीक हैं, जिसके भी एग्ज़ाम हो जाए वह टेलीग्राम चैनल पर प्लीज़ आप पेपर भेज दिया करिए, जिससे जिसका पेपर ना हुआ हो, होने वाला हो, अगर हम उसको सॉल्व करा देंगे इस चैनल पर तो आपको जिसका पेपर नहीं हुआ है उसको फ़ायदा होगा और आप भी अपना मूल्यांकन कर सकते हैं उस सॉल्यूशन को देखकर। इसलिए पेपर हो जाए तो पेपर आप अवश्य भेज दिया करिए। तो चलिए शुरू करते हैं सामाजिक धार्मिक सुधार के कारण। पहली बात तो ये, किसी भी धर्म को या समाज में सुधार की आवश्यकता कब पड़ती है और इसके कारण उस समय क्या थे, क्यों इसमें सुधार करने की एक प्रकार से आवश्यकता पड़ी। कोई भी धर्म हो उसको मानते कब हैं आप? जब उसकी तार्किकता, उसकी सत्यता, उसमें जो भी नियम कानून हैं आपको पसंद आते हैं, आप उसकी सत्यता को देखते हैं, तार्किकता को आप एक प्रकार से निरीक्षण करते हैं, फिर आप स्वीकार करते हैं। कोई भी धर्म हो वह समय पर आधारित होता है। आपको हम बता दें, जैसे कि कोई भी आपका ये सनातन धर्म है, इस्लाम धर्म है या कोई भी धर्म है, आपको यह देखने को मिलेगा प्राचीन में क्या उसके अलग दृष्टिकोण थे। प्राचीन समय में इसी सनातन धर्म को, इस्लाम धर्म को, जो भी ईसाई धर्म है, उस समय इसके नियम कुछ अलग थे और आज के समय में समय के आधार पर वह परिवर्तन होता रहता है। अर्थात जो धर्म होता है या समाज के जो नियम होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, वह परिवर्तनशील होते हैं, अर्थात उसमें परिवर्तन होता रहता है और यह एक प्रकार से होता जाएगा। अभी जो आपके सनातन धर्म में, इस्लाम धर्म में, पारसी धर्म में, सिख धर्म में या ईसाई धर्म में आपके जो भी नियम कानून होंगे वह यह निश्चित नहीं है कि आगे चलकर सेम ही रहेंगे, क्योंकि प्राचीन धर्म में आपको देखने को अलग-अलग रीति रिवाज मिलते हैं।
आपको यहाँ हिंदू धर्म में पहले आपको अलग-अलग प्रथाएं देखने को मिलती हैं, रीति रिवाज, लेकिन अब के समय में सभी सुधार किए गए हैं और आगे के समय में भी ये सुधार होते रहेंगे। तो हम पढ़ेंगे उस समय जो हमारा मध्यकालीन था, हमारे जो सिलेबस में 1700 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक का जो सिलेबस है, उसमें जो धार्मिक सुधार आंदोलन हुए थे, वह सुधार करने के कारण क्या हैं और उस सुधार को करने की एक प्रकार से आवश्यकता क्यों पड़ी, यह हम अब देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे धार्मिक सुधार और सामाजिक सुधार के कारण क्या रहे। सबसे पहला तो ये था राजनीतिक कारक अगर हम देखें उसको सुधार करने के, तो वह थे मुगल सत्ता का पतन हो गया था और अंग्रेजी शासन कायम हो गई थी, जिसकी आर्थिक और धार्मिक शोषण की नीतियां हैं तथा ये ईसाई धर्म को समर्थन करने वाले थे। राजनीतिक कारक में यह आता है जैसे कि उस समय मुगल सत्ता एक प्रकार से समापन हो गई थी, उसका पतन हो गया था। उस समय जो भी उनकी भावनाएं थे, जो भी उनके धर्म थे, एक प्रकार से उसका पतन हो चुका था और लोगों के ऊपर कुछ दबाव जो अन्य प्रकार के थे वह कम हो चुके थे और अंग्रेजी शासन कायम हो गई थी। अब अंग्रेजी शासन आ गई, सबसे पहला कार्य वह आर्थिक और धार्मिक शोषण की नीति अपना रही थी। आर्थिक कैसे, वह व्यापारिक रूप से अपने आप को लाभ लाभान्वित करने के लिए यहाँ के लोगों को शोषण करता था और अपने लाभ का ही सोचता था। साथ ही साथ धार्मिक शोषण भी करता था और वह ईसाई धर्म का यहाँ पर प्रचार करने लगा था। जब यहाँ पर अंग्रेजी शासन आते हैं, अंग्रेज आते हैं, तो यहाँ पर आकर सबसे पहले वह कुछ समय पश्चात जब अपना एक प्रकार से अस्थायित्व तो बना लेते हैं तो यहाँ पर ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए लोगों को प्रेरित करते हैं और वहाँ से मिशनरियों को बुलाते हैं, ईसाई मिशनरियों को बुलाते हैं, जो कि यहाँ पे आके ईसाई धर्म की शिक्षा देते हैं, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करते हैं और लोगों को ईसाई धर्म में परिवर्तित होने के लिए एक प्रकार से प्रेरित करते हैं। दूसरा कारण क्या हुआ, अब ये सभी जो कारण हुए आर्थिक धार्मिक शोषण होने लगे, इससे क्या हुआ कि यहाँ के लोगों में धार्मिक और सामाजिक सुधार के बारे में विचार करने का एक प्रकार से महत्व बढ़ गया। दूसरा क्या था, सामाजिक कारक। समाज में बहुत प्रकार की बुराइयां व्याप्त थी उस समय की अगर हम बात करें, जैसे कि शिशुवध, कन्यावध, बाल विवाह, स्त्री की दशा, विधवा विवाह, सती प्रथा, पर्दा प्रथा, दास प्रथा और ये नर बलि आदि। इन सभी प्रथाओं में सुधार की आवश्यकता थी। इसलिए सामाजिक सुधार, सामाजिक कारक, ये जब जो सभी सामाजिक कारक हैं, इन्होंने एक प्रकार से सुधार के लिए प्रेरित किया। उस समय क्या होता था, शिशु वध किया जाता था। ज़्यादा करके कन्याओं का वध जो है, छोटे जब रहते थे, शिशु रूप में जब वह रहती थी तभी उनका वध किया जाता था। बाल विवाह क्यों किया जाता था?
बाल विवाह की उस समय दशा थी और साथ ही साथ स्त्रियों की दशा एक प्रकार से थोड़ा उस समय में अच्छी नहीं थी। स्त्रियों पुरुषों में एक प्रकार से भेदभाव किया जाता था, यह भी एक कारक हुआ। विधवा विवाह अर्थात जो विधवा हो जाती थी, जिनके पति की मृत्यु हो जाती थी, उनको दोबारा शादी करने की अनुमति नहीं दी जाती थी, यह भी एक कुरीति थी। सती प्रथा, जिसके पति की मृत्यु हो जाती थी उस स्त्री को उस मृत्यु के पश्चात अपने पति के साथ जलना होता था। ये सभी जो कुप्रथाएं थी, इन सभी को देखकर, इन सभी के कारण ही धार्मिक सुधार, सामाजिक सुधार के लिए लोग प्रेरित हुए और उसको किए। अगला कारक कौन सा है? धार्मिक कारक। आडंबर, अंधविश्वास, कर्मकांड, पुरोहितवाद जैसे और इस्लाम में मौलवीवाद, समाज का धार्मिक शोषण हो रहा था। इसी कारण फिर से जो धार्मिक कारक हैं इन्होंने भी एक प्रकार से सुधार के लिए प्रेरित किया। उस समय का जो वह समय था, उस समय आडंबरों पर लोग ज़्यादा विश्वास करते थे, ज़्यादा उन्हें ज्ञान नहीं था। अंधविश्वास जो उस समय के पंडित लोग बता देते थे उसी पर विश्वास करते थे। कर्मकांड क्या होता है, जैसे कि टोटका, टोना टोटका जो भी होता है और जो पूजा पाठ होता है उस पर लोग ज़्यादा विश्वास करते थे। जैसे किसी के घर में कोई बीमारी आ गई, वह किसी साइंटिफिक रीजन से भी आई, तो एक प्रकार से जो पंडित उस समय पुरोहित होते थे या मुस्लिमों में इस्लाम में मौलवी होते थे, वह जो बताते थे वह कर्मकांड करते थे अपने आप को सुधार करने के लिए, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं था। तो एक प्रकार से अंधविश्वास में उस समय के लोग बहुत ज़्यादा घुस गए थे, अर्थात अंधविश्वास ज़्यादा करने लगे थे, जिसके कारण समाज का धार्मिक शोषण हो रहा था। तो यह भी एक प्रकार से कारक हुआ कि सुधार करने के लिए। अगला कारक क्या है? आर्थिक कारक। अंग्रेजी शासन द्वारा आर्थिक शोषण हो रहा था, जिससे गरीबी बढ़ी, बेरोजगारी बढ़ी और सामाजिक कुरीतियों पर बल दिया। अब सामाजिक कुरीतियों पर आर्थिक स्थिति बेकार होने से कैसे प्रभाव पड़ता है? जैसे कि आपकी आर्थिक स्थिति खराब हुई, उस समय की किसी व्यक्ति की आर्थिक स्थिति खराब हुई, वह गरीब हुआ, तो सबसे पहला एक प्रकार से जब गरीब हुआ, उसके घर में कन्या जन्म हुआ, तो वह सोचा कि अगर यह बड़ी हुई, इसकी शादी विवाह में इसके विभिन्न प्रकार के क्रियाकलापों में अधिक धन लगेगा, इसलिए वह पहले ही एक प्रकार से पहला सामाजिक कुरीति जो होता है शिशुवध, वह उसमें एक प्रकार से शामिल हो जाता। फिर अगला कारण क्या है? बेरोजगारी बढ़ी। गरीबी बढ़ने के कारण लोग दास प्रथा में शामिल हो जाते थे, गरीब उस समय के दास हो जाते थे और विभिन्न प्रकार की कुरीतियों से वह एक प्रकार से उसी में लग जाते थे और कुरीतियों पर एक प्रकार से प्रभाव बढ़ता था जब आर्थिक स्थिति खराब होती थी। तो इस प्रकार जब अंग्रेजी शासन आई और यहाँ पर आर्थिक शोषण की, तो गरीबी तो हुई ही, बेरोजगारी बढ़ी ही, लोगों की स्थिति खराब हुई ही, भिखमरी बढ़ी ही, लेकिन साथ ही साथ गरीबी के बढ़ने के कारण सामाजिक कुरीतियों को भी एक प्रकार से बढ़ावा मिला था। अगला कारक क्या है? बाह्य कारक। ईसाई मिशनरी आए 1813 ईस्वी को अनुमति दे दी गई। यहाँ की जो एक प्रकार से अंग्रेजी सत्ता थी उसने ईसाई मिशनरियों को यहाँ पर बुलाया और उसे अनुमति दे दी गई कि यहाँ पर आइए, अपनी ईसाई धर्म की शिक्षा को, संस्कृति को बढ़ावा दीजिए और सबको एक प्रकार से ईसाई धर्म के विषय में बताइए, प्रचार प्रसार कीजिए और लोगों को ईसाई धर्म में परिवर्तित होने के लिए क्या करिए, प्रेरित करिए। यह सब देखकर भारतीयों को अपने धर्म में सुधार की आवश्यकता एक प्रकार से लगी और फिर उन्होंने यह सुधार किए। अगला कारण है अंग्रेजी शिक्षा। अंग्रेजी शिक्षा किस प्रकार से प्रभावित करती है सामाजिक और धार्मिक सुधार में? अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार हुआ, यहाँ के लोग शिक्षित होकर अंग्रेजी विचारकों को पढ़े और विभिन्न बातों का ज्ञान हुआ। जब अंग्रेजी शिक्षा को यहाँ पर लोगों ने, अंग्रेजों ने प्रेरित किया तो यहाँ के लोग जब अंग्रेजी शिक्षा को प्राप्त किए और शिक्षित हुए तो उन्होंने जो वहाँ के अंग्रेजी विचारक थे, उन्होंने जो पुस्तकें लिखी थी, उन्होंने जो अपने विचार प्रस्तुत किए थे उसको पढ़े, उससे उन्हें एक प्रकार से लोकतंत्र के विषय में, स्वतंत्रता के विषय में, अपनी धार्मिक स्थितियों के विषय में, संस्कृति के विषय में बहुत ज्ञान हुआ और उससे प्रेरित होकर यहाँ पर लोग सुधार में एक प्रकार से अपना हाथ जो है बटाने लगे, क्योंकि उन्हें ज्ञान हो चुका था किस प्रकार से लोकतंत्र हमारे लिए आवश्यक है, स्वतंत्रता हमारे लिए आवश्यक है, किस प्रकार से हमारी सामाजिक स्थितियों में सुधार हमारे लिए आवश्यक है, धार्मिक स्थितियों को सुधारना हमारे लिए आवश्यक है। ये सभी बातें जब वह अंग्रेजी विचारकों को पढ़े, अंग्रेजी में वह लंदन ब्रिटिश में जाकर वहाँ की स्थिति को देखें, वहाँ के लोगों के एक प्रकार से व्यवहार को जब उन्होंने समझा, वहाँ की स्वतंत्रता को देखकर उन्हें जो एक प्रकार से फील हुआ, एहसास हुआ कि इस प्रकार से अगर हमारे भारत देश में भी हो तो हम कितने अच्छे हो जाएंगे। ये सभी चीज़ें एक प्रकार से प्रेरित करती हैं सामाजिक धार्मिक सुधार उस समय करने के लिए, क्योंकि यह बहुत आवश्यक भी थी। इस प्रकार हमने क्या पढ़ लिया, कारण पढ़ लिए, आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ भी ना समझ में आया हो कि धार्मिक सा जो सामाजिक सुधार हुए हैं उसके कारण ये सभी जो हैं, इसमें ये पॉइंट समझ नहीं आया, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको बहुत अच्छे से बताया जाएगा। अब हम दूसरा टॉपिक देखेंगे, धार्मिक सामाजिक सुधार का स्वरूप क्या था। एक प्रकार से इसके स्वरूप में अगर हम देखें तो दो प्रकार के लोग ऐसे थे जो एक प्रकार से सुधार चाहते थे। पहले तो थे भारतीय संस्कृति से प्रेरित हुए थे और दूसरे कौन से थे, दूसरे थे पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित हुए थे। जिसे जैसे कि जो भारतीय संस्कृति से प्रेरित हुए थे उन्हें स्वदेशी कहा गया, जो पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित हुए थे उन्हें पाश्चात्यवाद प्रभावित कहा गया। अब भारतीय संस्कृति से जो प्रेरित हुए वह भी दो प्रकार के हैं। पहले कौन से, यथास्थितिवादी, जो कि बदलाव नहीं चाहते थे, कोई सुधार की आवश्यकता नहीं थी। वह बोल रहे थे जैसा कि इस समय हमारा समाज है, जैसा संस्कृति है उसमें हमारा जो भारत का एक प्रकार से जो संस्कृति है वैसी ही बनी रहे, उसमें कोई बदलाव ना हो, वह उसमें कोई भी सुधार की आवश्यकता नहीं है। ऐसे लोग यथास्थितिवादी कहलाए गए। और ये किसके श्रेणी में आते थे? भारतीय संस्कृति से प्रेरित होकर यह यथास्थितिवादी थे, अर्थात भारतीय संस्कृति उस समय जैसी थी वैसा ही रहने के लिए वह रुके हुए थे, अर्थात कुछ जो कुरीतियाँ थी उन्हें भी स्वीकार करने के लिए वह एक प्रकार से तैयार थे। दूसरा था पुनर्स्थापनावादी, अपनी पूर्व प्राचीन संस्कृति को वह बढ़ाना चाहते थे और ये पाश्चात्य के विरोधी थे। एक प्रकार से पुनर्स्थापनावादी जो थे वह जो प्राचीन संस्कृतियाँ थी, एक प्रकार से वेद धर्म जो पहले के थे उसमें एक प्रकार से वापस जाना चाहते थे, उन संस्कृतियों को बढ़ाना चाहते थे। और जो पुनर्स्थापनावादी थे वो पाश्चात्य सभ्यता के, पाश्चात्य संस्कृति के विरोधी थे। जैसे कि आगे चलकर हम पढ़ेंगे आर्य समाज, जो कि कहता है कि वेदों की ओर लौटो, और ऐसे मुस्लिम इस्लाम धर्म में भी आपको देखने को मिलेगा कि कुरान की तरफ आप लौटो। ऐसा एक इन सभी चीज़ों को हम पढ़ेंगे आगे चलकर कि कौन-कौन से लोगों ने, कौन-कौन से समाज ने, कौन-कौन से व्यक्ति ने किस-किस प्रकार से धार्मिक, सामाजिक और आर्थिक सुधार में अपना योगदान दिया हुआ है। तो हमने पहला देख लिया भारतीय संस्कृति से प्रेरित और पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित। अब हमें देखना है भारतीय संस्कृति से प्रेरित दो लोग थे, मतलब दो प्रकार के लोग थे। भारतीय संस्कृति से प्रेरित जो थे वह धार्मिक सुधार आंदोलन, सामाजिक सुधार आंदोलन करना चाहते थे। वह दो प्रकार के थे, यथास्थितिवादी और पुनर्स्थापनावादी। अब हम दूसरा देखेंगे, दूसरे थे पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित। पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित को क्या कहते हैं? पाश्चात्यवाद प्रभावित। इसमें भी दो प्रकार के थे, प्रगतिशील जो थे और दूसरे थे अतिवादी। प्रगतिशील जो प्राचीन भारत और आधुनिक पाश्चात्य संस्कृति को मिलाकर देश के व्यवस्थित विकासशील प्रगतिशील संस्कृति चाहते थे। अर्थात जो प्रगतिशील विचारक थे, प्रगतिशील एक प्रकार से पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित थे, वह क्या चाहते थे कि हमारे प्राचीन भारत की संस्कृति को भी लिया जाए, आधुनिक पाश्चात्य संस्कृति में जो अच्छाइयाँ हैं उन्हें लिया जाए, अर्थात दोनों को मिश्रण करके जो हमारे लिए व्यवस्थित हो, जो हमारे लिए अच्छा हो, उस संस्कृति को हमें अपनाना चाहिए। जैसे कि उसकी श्रेणी में आते हैं ब्रह्म समाज, राजा राम मोहन राय जी, इन सभी लोगों को हमें आगे चल के पढ़ना है, अर्थात इन लोगों ने कैसे सुधार में, सामाजिक सुधार, धार्मिक सुधार में अपना योगदान दिया। दूसरा हमारा है अतिवादी। अतिवादी वो हैं जो पूर्ण परिवर्तन चाहते हैं। यहाँ नाहते हो गया, इसको सही करके आपको नोट्स मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, तो आप टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन करें जिससे आपको नोट्स मिलता रहे, आप रिवीजन करते रहें। तो यहाँ पर होगा पूर्ण परिवर्तन यह चाहते थे, अर्थात नए सिरे से शुरुआत की जाए, जैसे कि यंग बंगाल आंदोलन। तो इन सभी आंदोलनों के बारे में, इन सभी समाज के बारे में, इन सभी व्यक्तियों के बारे में हम आगे चलकर पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, जिसमें आपको बताया जाएगा कि इन लोगों का क्या योगदान रहा धार्मिक सामाजिक सुधार में। तो इस प्रकार से आपका यह चैप्टर जो है वह होता है समाप्त। हमने इसके कारण को, धार्मिक सामाजिक सुधार के कारणों को और उसके स्वरूप को पढ़ लिया, जिसमें हमने स्वरूप में भारतीय संस्कृति से प्रेरित लोगों को पढ़ा, पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित लोग को पढ़ा। इस प्रकार आपका चैप्टर हुआ समाप्त। अगर आपको कोई भी बात, कोई भी टॉपिक, कोई भी फैक्ट आपको समझ में ना आया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको बताया जाएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।